Good morning students. I hope you will be fine. Today I will start chapter number 4 Heredity and Evolution, fourth part of class 10th. Dihybrid cross. Cross between two traits. जब हम दो कैरेक्टर के साथ आपस में क्रॉस करवाते हैं तो उसको बोलते हैं Dihybrid cross. जैसे कि एक हमने कैरेक्टर लिया क्या हाइट का, ठीक है, और एक लिया शेप का, तो इन दोनों में आपस में क्रॉस करवाना तो उसको बोलते हैं, क्योंकि दो कैरेक्टर हो गए, एक हाइट और एक शेप, तो Dihybrid cross. एक कराया हाइट और कलर ऑफ सीड, ठीक है, और दूसरा फिर नेक्स्ट करवाया कि height and colour of flowers, shape and colour, ठीक है। तो इनमें हम आपस में क्या करवा रहे हैं, क्रॉस करवा रहे हैं, क्योंकि टू कैरेक्टर्स हैं। तो जो मैं ले रही हूँ वो जो क्रॉस करवा रही हूँ वो क्या करा रही हूँ, हाइट और क्या है एक शेप का, ठीक है, हाइट और शेप। जो हाइट है वो क्या है, टॉल एंड ड्वार्फ, ठीक है, और जो शेप है वो क्या है, राउंड एंड रिंकल। तो देखिए ये इधर जो है टॉल एंड राउंड, ये हमारे कौन से कैरेक्टर है, डोमिनेंट कैरेक्टर, और जो ड्वार्फ एंड रिंकल है वो क्या है, रिसेसिव कैरेक्टर। तो जो टॉल होता है उसको हम कैपिटल टी कैपिटल टी से डिनोट करेंगे और राउंड को capital R capital R, dwarf को स्मॉल टी और रिंकल को स्मॉल आर स्मॉल आर से। तो देखिए मैं आपको क्रॉस करवा रही हूँ, देखो इसमें क्या करेंगे हम, कैपिटल टी कैपिटल आर, इसमें यहाँ पे फिर कैपिटल टी कैपिटल आर, फिर हम आपस में क्रॉस करवाएँगे तो यहाँ पे फोर आ जाएँगे। फिर वैसे यहाँ पे capital sorry small T small R, small T small R. अब हम क्या करवाएँगे, इसको क्रॉस करवाएँगे। देखिए इसका फर्स्ट और इसका भी फर्स्ट, तो देखिए यहाँ पे क्या है, कैपिटल टी। अब कैपिटल टी जो है वो हमारे डोमिनेंट है तो उसका रिसेसिव भी लिखेंगे स्मॉल टी, ये नहीं करेंगे कि कैपिटल टी कैपिटल आर और small T small R, capital T small T हो गया। फिर हमारा क्या है, कैपिटल लेटर लिखे, फिर small R, capital R small R, फिर इसका फर्स्ट और इसका सेकंड, तो फिर यहाँ पे भी capital T small T capital R and small R, फिर इसका सेकंड और इसका फर्स्ट, तो यहाँ पे capital T small T capital R small R, और इसका सेकंड और इसका भी सेकंड, तो यहाँ पे capital T small T capital R small R. तो जब मेंडल ने देखा ये कौन सी जनरेशन होगी हमारी, फर्स्ट जनरेशन, मतलब in first filial generation, first filial generation Mendel ने देखा कि उसमें कैसे कैरेक्टर है। देखो जो कैपिटल टी स्मॉल टी, जो कैपिटल लेटर है वो किसको डिनोट कर रहा है कि टॉल प्लांट है, हाइट जो है वो कैसी है, टॉल है। और जो कैपिटल आर स्मॉल आर है, मतलब जो कैपिटल आर है वो किसको डिनोट कर रहा है कि जो शेप है जो सीड का वो क्या है, राउंड। तो in F1 generation all plants, all plants and seeds are tall and round, ठीक है। जब मेंडल ने देखा कि उनके F1 generation में कैसे प्लांट आए, टॉल आए, और उनका जो सीड आया वो कैसा है, राउंड आया। फिर उसने क्या किया, F1 generation का F1 generation के साथ सेल्फ क्रॉस करवाया। फिर देखिए मेंडल ने क्या किया, F1 generation का F1 generation के साथ क्या करवाया, सेल्फ करवाया। सेल्फ करवा, सेल्फ क्रॉस को बोलते हैं सेल्फ पॉलिनेशन भी, ठीक है, self cross of F1 generation. तो देखिए यहाँ पे क्या है, कैपिटल टी, यहाँ पे कैपिटल टी है और यहाँ पे क्या है स्मॉल टी। सबसे पहले हम इसके एलील्स बनाएंगे। तो देखिए कैपिटल टी स्मॉल टी मैंने यहाँ पे लिख लिया, फिर इसके साथ हम क्या कर, कराएंगे cross, capital R small R, फिर कैपिटल आर स्मॉल आर। अब इसके इधर के बना दिए, वैसे ही सेम एज इट इज यहाँ पे कीजिए, कैपिटल टी स्मॉल टी और इसके साथ कैपिटल आर और स्मॉल आर के साथ क्रॉस करवाना, कैपिटल आर स्मॉल आर। तो देखिए यहाँ पे जब हम क्रॉस करवाएंगे तो कैपिटल आर स्मॉल आर आ गया। यहाँ पे क्या कैपिटल टी स्मॉल आर, पहले कैपिटल लेटर लिखना है, उसके बाद कैपिटल आर स्मॉल टी और यहाँ पे स्मॉल टी स्मॉल आर। फिर देखिए जैसे मैंने इधर क्रॉस करवाया सेम एज इट इज बिल्कुल इधर क्रॉस करवा दिया, ठीक है। अब जो ये हमारी एलील्स है, अब हम इसको प्यूनेट स्क्वायर में पुट करेंगे जिससे कि हमारी F one F two generation का रेशो आ जाए। तो ये एक जो बॉक्स है, मतलब इसको बोलते हैं प्यूनेट स्क्वायर, ठीक है। तो प्यूनेट स्क्वायर में हम जो F1 generation आएगी उसका रिजल्ट आएगा। तो देखिए जो ये हमारे इधर एलील्स है उसको एक वर्टिकली लिख लीजिए और एक हॉरिजॉन्टली लिख लीजिए। तो देखिए मैं इसको हॉरिजॉन्टली लिख रही हूँ, capital T small R, capital T small R, sorry capital T capital R, capital T small R, फिर यहाँ पे कैपिटल आर स्मॉल टी और यहाँ पे स्मॉल आर स्मॉल टी। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिखे है एज इट इज वो वर्टिकली लिख लीजिए। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है ये वाले एज इट इज, फिर मैंने वर्टिकली लिखे। अब हम इसका आपस में क्रॉस करवाएंगे, इसका इसके साथ पहले, फिर इसी का इसके साथ, फिर इसका इसके साथ, फिर इसका इसके साथ। तो देखिए सबसे पहले मैं इसका इसके साथ करवा रही हूँ, तो कैपिटल टी कैपिटल टी और कैपिटल आर स्मॉल आर, ठीक है। फिर अब इसका टी, अब देखिए कैपिटल टी कैपिटल आर, अब यहाँ पे कैपिटल आर है और यहाँ पे स्मॉल आर, सॉरी देखिए कैपिटल टी और यहाँ पे भी कैपिटल टी, यहाँ पे कैपिटल आर और यहाँ पे स्मॉल आर। अब देखिए यहाँ पे फिर मैं इसका इसके साथ क्रॉस करवा रही हूँ, तो देखो कैपिटल टी और यहाँ पे क्या है स्मॉल टी, तो पहले इसके साथ स्मॉल टी लिख लिए क्योंकि हाइट का पहले लिखना है, मतलब हाइट का ही कंप्लीट कीजिए। फिर उसके बाद कैपिटल आर और यहाँ पे कैपिटल आर। अब इसका इसके साथ क्रॉस करवाना है, तो देखो कैपिटल टी इधर है और यहाँ पे क्या है स्मॉल टी, तो स्मॉल टी। अब यहाँ पे कैपिटल आर और यहाँ पे स्मॉल आर, ठीक है। फिर अब इसका फिर इसके साथ यहाँ पे क्या आएगा कैपिटल टी कैपिटल टी, यहाँ पे कैपिटल आर, कैपिटल लेटर पहले लिखना है उसके बाद स्मॉल आर, ठीक है। फिर यहाँ पे कैपिटल टी कैपिटल टी, यहाँ पे स्मॉल आर है और यहाँ पे भी स्मॉल आर है। फिर इसका इसके साथ तो कैपिटल टी स्मॉल टी और यहाँ पे कैपिटल आर और यहाँ पे स्मॉल आर, ठीक है। अब इसका इसके साथ तो कैपिटल टी स्मॉल टी और यहाँ पे स्मॉल आर और स्मॉल आर। तो देखिए फिर जब उसने क्रॉस करवा दिया तो देखिए अब किस टाइप के प्लांट्स आए। तो देखिए कैपिटल टी कैपिटल टी तो ये किसको डिनोट कर रहा है कि टॉल प्लांट है, और कैपिटल आर स्मॉल आर तो कैसे सीड है, राउंड सीड।
तो देखिए ये कैसा है, टॉल एंड राउंड, मतलब टॉल प्लांट है और सीड कैसी है, राउंड, तो इसको मैं स्टार से डिनोट कर रही हूँ। ये कैपिटल टी है, कैपिटल टी मतलब टॉल है, और ये कैपिटल आर स्मॉल आर, क्योंकि राउंड जो है, कैपिटल आर जो है वो डोमिनेंट कैरेक्टर है, तो इसलिए ये भी कैसा सीड है, राउंड। तो कैपि ये भी इसके जैसा है, मतलब टॉल प्लांट है और राउंड सीड है, तो ये भी इससे डिनोट कर रही हूँ। ये भी कैपिटल टी कैपिटल आर है, तो मतलब टॉल एंड राउंड, इसको भी स्टार से डिनोट कर रही हूँ। कैपिटल टी मतलब टॉल भी है और राउंड सीड है, तो ये भी इसके जैसा है, तो स्टार से डिनोट। कैपिटल टी मतलब टॉल प्लांट है और राउंड सीड है, इसको भी इससे डिनोट कर रही हूँ, ठीक है। ये कैपिटल टी और स्मॉल आर स्मॉल आर है, तो मतलब टॉल प्लांट है और रिंकल सीड है, तो ये इनसे थोड़ा डिफरेंट हो गया, क्योंकि इसमें क्या है, टॉल है और राउंड है सीड, और यहाँ पे टॉल तो प्लांट है लेकिन सीड कैसे है, रिंकल, तो इसको मैं सर्कल से डिनोट कर रही हूँ क्योंकि ये डिफरेंट हो गया इनसे। अब ये टॉल है प्लांट और राउंड सीड है, तो ये बिल्कुल इनके जैसा है, तो इसको स्टार से डिनोट कर रही हूँ। ये कैसा है हमारा, टॉल प्लांट है और सीड कैसे है, रिंकल, तो इसके जैसा है, तो इसको स्टार से डिनोट कर रही हूँ, तो इसलिए मैं इसको सर्कल से डिनोट कर रही हूँ। तो देखिए ये कैपिटल टी मतलब टॉल है और राउंड है, तो ये इनके जैसा है, तो उसको स्टार से डिनोट कर रही हूँ। ये कैपिटल टी टॉल है और राउंड सीड है, तो इसको भी स्टार से डिनोट कर रही हूँ। अब देखिए ये क्या है हमारा, ड्वार्फ और राउंड सीड है, तो ये इनसे भी डिफरेंट है, मतलब ना तो इसके जैसा है और ना ही इसके जैसा है, ये डिफरेंट है, तो इसको मैं ट्राइंगल से डिनोट कर रही हूँ, ठीक है। ये क्या है हमारा, ड्वार्फ और राउंड सीड है, तो ये भी इसके जैसा है, तो इसको ट्राइंगल से डिनोट कर रही हूँ। ये क्या है, टॉल और राउंड, मतलब टॉल प्लांट है और राउंड सीड, तो ये स्टार से डिनोट कर रही हूँ क्योंकि इसके जैसा है। ये क्या है, टॉल और रिंकल है, तो इसके जैसा है, तो इसको सर्कल से डिनोट कर रही हूँ। ये क्या है हमारा, tall sorry dwarf and round है, तो ये इसके जैसा है, तो इसको ट्राइंगल से डिनोट कर रही हूँ। और ये क्या है हमारा, ड्वार्फ एंड रिंकल, ये बिल्कुल डिफरेंट है, तो इसलिए मैं इसको स्क्वायर से डिनोट कर रही हूँ। तो देखिए F2 generation में किस टाइप का रेशियो है, तो देखो वन ये टॉल राउंड है, वन ये है, two three four five six seven eight nine, star star को काउंट कर रही हूँ तो कितने, नाइन है, और नाइन क्या है हमारे, टॉल एंड राउंड, तो कैसे प्लांट है, नाइन टॉल एंड राउंड, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये जो सर्कल से डिनोट किया है वन टू थ्री, तो टॉल एंड रिंकल, तो थ्री क्या है हमारे, टॉल और क्या है, एंड रिंकल, ठीक है, रेशो। फिर क्या है ये ट्रायंगल वाले, tall sorry dwarf and round, one two three, three क्या है हमारे, ड्वार्फ एंड राउंड, क्योंकि ड्वार्फ एंड राउंड है, देखो राउंड, और जो ये लास्ट में स्क्वायर है ये वन है, तो रेशो वन, तो ये क्या है, dwarf and wrinkle, dwarf and wrinkle. तो जब मेंडल ने देखा F2 generation में रेशो क्या आया, F2 generation का Dihybrid cross का, लेकिन याद रखना है Dihybrid cross का F2 generation का रेशो है nine ratio three ratio three ratio one, ठीक है। मतलब क्या है कि ये क्या है हमारे टॉल और राउंड है नाइन, और ये क्या है टॉल एंड रिंकल है हमारे थ्री, और ये क्या है ड्वार्फ एंड राउंड जो है वो क्या है थ्री, और जो टॉल और जो ड्वार्फ और जो रिंकल है वो क्या है? वन है। तो इसलिए इसका Dihybrid cross का जो रेशो है वो है nine ratio three ratio three ratio one. That's all for today.